हेलो फ्रेंज, वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल इंडियन मॉमकॉम आज मैं आपको बताने जारे हूँ हाथ पैरों का सुन होना, हाथ पैरों का सोना यानि कि नम्बनेस का इलाज कैसे किया जाए बहुत सारे लोग इसे बहुत साधारन मान कर ऐसे ही सहते रहते हैं और ये समस्या आगे चल कर नसों से सबंदित समस्यां को इतना बढ़ा देती हैं कि उसका इलाज संभव नहीं हो पाता तो आज मैं आपको बताने जारे हूँ नम्बनेस हाथ पैरों के सोने की समस्या को हम कैसे दूर कर सकते हैं हाथ पैरों का सोना कब स्टार्ट होता है जिन लोगों के अंदर विटामिन B12 की कमी होती है उन लोगों के अंदर एक माईलिन जो होती है नसों के ऊपर चड़ी हुई माईलिन खतम होने लगती है, जिस माईलिंड का काम है, हर एक नस के उपर कवरिंग की तरह काम करती है तो वो कवरिंग यानि विटामिन B12 की कमी से, वो कवरिंग कमजोर पड़ जाती है जिसके कारण नसे भी कमजोर पड़ जाती है जिस body के part में भी दबाव बढ़ता है यानि वहाँ खून का circulation अच्छे से नहीं हो पाता और उसके कारण ही हाथ पैर सोने लगते हैं चाहे हाथ के सो जाए या पैर सो जाए ऐसा होने लगता है, सुन होने लगते हैं यह समस्या रात को शुरू होती है तो इसके लिए हमें क्या करना है सबसे पहली चीज हमें अपनी body में vitamin B12 को पूरा करना होगा आपको मैं इलाज जरूर बताऊंगी कि इसका इलाज हमने कैसे करना है लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आपको अपनी body में vitamin B12 को पूरा करना बहुत जरूरी है अगर आपकी body में vitamin B12 की कमी है तो ने केवल नसों से सबंदित समस्या हमें फेस करनी पड़ेंगी बलकि दिमेशिया यानि कि यादश्थ खोने जैसे समस्या भी हो जाएगी आँखों के नीचे dark circle हो जाएगे आँखें इतनी कम जोर हो जाएगी कि बहुत जल्दी आँखें वीक पड़ जाएगी आँखों से धुनला दिखाई देने लगेगा मुह में च्छाले हो जाएगे तो अच्छा का color यानि skin का color जो है गाजर का सेवन करना चाहिए वैसे vitamin B12 शाकाहारियों में कम होता है मासाहार में यानि non-vegetarian में बहुत सारा vitamin B12 होता है तो शाकाहारी लोगों को जादा vitamin B12 की कमी होती है तो आपको क्या करना है अगर आप शाकाहारी है तो आप sprout यानि अंकूरित अनाज का सेवन करिए गाजर का सेवन कीजिए इन चीजों का सेवन करके आप बहुत जल्दी अपनी body में vitamin B12 की कमी को पूरा कर सकते हैं तो अब मैं आपको बताने जारी हूँ इलाज आप चाहते हैं उस myelin को मजबूती देना यानि कि जो नसों के उपर myelin है उसको मजबूती देना इसके इलावा blood के circulation को ठीक रखना तो उसके लिए कलोंजी का इस्तमाल करना बहुत फाइदेमन्द है सिर्फ और सिर्फ एक चुटकी कलोंजी उसे सुबह सुबह खाली पिट खाकर एक चुटकी सिर्फ और एक चुटकी ही लेनी है चबाली जी और उपर से गुनगुना पानी पी लेजिए ऐसा करने से blood का circulation अच्छा होता है 15 ही दिनों में आप result देखेंगे कि जो हाथ पेर सो रहे थे सुन पड़ रहे थे वो ठीक होने लगेंगे तो ये बहुत ही असान सा तरीका है सिर्फ आपने एक चुटकी कलोंजी का सेवन करना है क्योंकि कलोंजी के अंदर आइरन, जिंक, पोटेशियम, सिलेनियम ऐसे पोशक तत्व मौजूद है जो हमारी पॉड़ी में blood के circulation को तो better करते ही है इसके इलावा नसों से संबंदित समस्याओं को दूर करते है diabetes यानि मधुमय के लिए काफी फायदे मंद है heart के लिए बहुत फायदे मंद है ये माना जाता है कि कलोंजी और कलोंजी का तेल जो है मोत को छोड़कर हर एक मर्ज की दवा है ये तो अगर आपके कोई सवाल है इस पीडियो से संबंदित तो जरूर पूचिए आपके हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक जरूर करिएगा क्या आपके लाइक से मेरा मॉटिवेशन अब होता है मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए stay healthy, always be happy thank you for watching my video, okay, bye